Hello everyone, welcome to best notes tutorial. और आज हम बात करेंगे उत्तराखंड प्रमुख व्यक्तित्व के बारे में, जो कि इस लेसन का पार्ट टू है। पार्ट वन का वीडियो चैनल पर पहले से अपलोड हो चुका है। यदि आप लोगों ने वो वाली वीडियो नहीं देखी तो चैनल पर विजिट कीजिए और उसके बाद इसको देखिए। तो चलिए शुरू करें। और आपके लिए पहला क्वेश्चन है, द्रोणाचार्य पुस्तक से सम्मानित महिला निम्न में से कौन है? ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर है, हंसा मनराल। उत्तराखंड की जो प्रथम महिला थी द्रोणाचार्य पुस्तक से सम्मानित होने वाली, वो थी हंसा मनराल जी। अगला क्वेश्चन है, गढ़ केसरी के नाम से कौन व्यक्ति प्रसिद्ध थे? ऑप्शन नंबर सी इसमें आपका सही आंसर है, अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा जी, जो कि जिनको कि गढ़ केसरी के नाम से जानते थे लोग। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा कि यदि हमें मरना ही है तो अपने सिद्धांतों और विश्वास की सार्वजनिक घोषणा करते हुए मरना श्रेयस्कर है? ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर है, श्रीदेव सुमन जी ने। श्रीदेव सुमन जी ने कहा था कि यदि हमें मरना ही है तो अपने सिद्धांतों और विश्वास की सार्वजनिक घोषणा करते हुए मरना ही श्रेयस्कर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसको उत्तराखंड में गांधीवादी आंदोलन शुरू करने का श्रेय दिया जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है इसमें, प्रयाग दत्त पंत को। गांधीवादी आंदोलन शुरू करने का श्रेय आदरणीय श्री प्रसाद प्रयाग दत्त पंत को जाता है। और इनकी मृत्यु अल्प आयु में ही हो गई थी सन 1935 में। अगला क्वेश्चन है, किसे उत्तराखंड का गांधी कहा जाता है? ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही आंसर है, बिकॉज ये क्वेश्चन पिछले पार्ट में भी आया था, तो होपफुली कि आपका ये कंप्लीट हो चुका होगा। और अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर है, जसपाल राणा साहित्य, यानी चंडी प्रसाद भट्ट जी पर्यावरण से बिलोंग करते हैं, और बीसी खंडूड़ी राजनीति से, और बछेंद्री पाल पर्वतारोहण है और पर्वतारोही। और इसमें जो जसपाल राणा जी हैं उन उनके स्थान पे लिखा है साहित्य, ये किस स्थान से बिलोंग करते हैं आप हमें कमेंट कर सकते हैं। और आज हम इसको शॉर्ट शॉर्ट पढ़ेंगे इस पार्ट को, तो जल्दी ये कंप्लीट हो जाएगा। यदि अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगला क्वेश्चन है, हरिद्वार में शांति कुंज की स्थापना किसने की थी? तो वो की थी आपकी option number A Pandit Shriram Sharma ji ने।
अगला क्वेश्चन है, चिपको आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? तो ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही आंसर है, गौरा देवी ने। अगला क्वेश्चन है, निम्न नामों व उपनामों में कौन सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन नंबर डी आपका इसमें सही आंसर है, गिरीश तिवारी गिरदा। तो यहाँ पे जो लोक रत्न पंत जी हैं वो गुमानी से हैं और सुमित्रा नंदन पंत हैं वो हैं सैं या गुस्से से। इनको बचपन में लोग गुस्से या सैं कहते थे। और नैन सिंह रावत, मौलिक पंडित, गिरीश तिवारी गिरदा ये गलत है। अगला क्वेश्चन है, निम्न नामों व उपनामों में कौन सुमेलित नहीं है? तो इसमें जो सुमेलित नहीं है वो है option number A major general Maya Tamta ji Kumaon की लक्ष्मी बाई। तो ये कुमाऊं के लक्ष्मी बाई कैसे कहते हैं ये आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर दें। तीलू रौतेली गढ़वाल की झांसी की रानी हैं और जिया रानी पिंगला या प्योला कर्णावती ना करने वाले रानी। और अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसके प्रयासों से सन 1977 में टिहरी के अंजनी में श्री भुवनेश्वरी महिला आश्रम की स्थापना हुई थी? तो ऑप्शन नंबर बी इसमें आपका सही आंसर है, स्वामी मनमथन, यानी स्वामी मनमथन जी के प्रयासों से सन उन्नीस सौ सतहत्तर में टिहरी के अंजनी में श्री भुवनेश्वरी महिला आश्रम की स्थापना हुई। अगला क्वेश्चन है, जौली ग्रांट में उन्नीस सौ उनानवे में हिमालयन इंस्टीट्यूट हॉस्पिटल ट्रस्ट की स्थापना निम्न में से किसने की थी? तो वो की थी आपकी ऑप्शन नंबर बी स्वामी राम जी ने। अगला क्वेश्चन है, राज्य के दलितों को शिल्पकार नाम देने में निम्न में से किसने अग्रणी भूमिका निभाई थी? तो वो निभाई थी आपकी option number C Khushi Ram ji ने। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति से सुकुमार कवि सुमित्रानंदन पंत को निम्न में से किस राज रचना के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था? तो वो मिला था ऑप्शन नंबर डी चिदम्बरा के लिए। अगला क्वेश्चन है, आर्यों का आदि निवास मध्य हिमालय नामक प्रसिद्ध रचना निम्न में से किसकी है? तो वो है आपकी option number A Bhajan Singh Singh ने। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसने उत्तराखंड का इतिहास बारह खंडों में लिखा है? तो वो लिखा है आपका option number A doctor Shiv Prasad Dabral Charan ji ने। सॉरी यहाँ पे दो बार टाइप हो गया, ये एक ही है। अगला क्वेश्चन है, राज्य के निम्न विद्वानों में से किसे महामहोपाध्याय व शास्त्रार्थ महारथ जैसी उपाधियां प्राप्त की थी? तो वो की थी आपकी option number A doctor Shashidhar Sharma ji ने। अगला क्वेश्चन है, जय भारत जय उत्तराखंड निम्न में से किसका प्रसिद्ध नाटक है? वो है आपका option number A Rajendra Dhasmana ji.
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन धारावाहिक मनोहर श्याम जोशी द्वारा लिखित नहीं है? तो वो है आपकी ऑप्शन नंबर डी, जैसी करनी वैसी भरनी। अगला क्वेश्चन है, राज्य निर्माण आंदोलन के दौरान हुए मुजफ्फरनगर कांड से प्रभावित होकर निम्न में से किसने प्रसिद्ध कविता पहाड़ के आगे भीतर पहाड़ लिखी? तो वो थी आपकी ऑप्शन नंबर ए आपका इसमें सही आंसर है, वो लिखी थी बलवंत मनराल जी ने। तो दोस्तों होपफुली आप यहाँ तक जुड़े हुए होंगे और आपको वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। यदि अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दीजिए। Thanks for watching, stay connected, stay blessed.